के लिए औरट घिलास पानी लिया पहले हमने पानी को एक कड़ाई में बॉयल कर लिया दोने के बाह्त में हमने इसमें घूर डाल दिया में EL4 अब इसको संऄ कि बखना उनने खाईन हम दो नट सब्सक्मजिक दाला तो अहीं हमने आटा और जी को मिक्स करके दस मिनित के लिए छोड़ दिया था है उसको चलनी से चांके त service में से अब ले लिया हैं आज पर हमीं रखेंगे पिर इसको धीरे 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 अलका ब्राउन होने तक सेखेंगे गोल्डन ब्राउन हो गया है इसे हमने दस से बारा मिनित तक सेखा है चास्नी में हमें हमने इलाइची पाउड़े डाल लिया है चास्नी हमारे तईधा अब इसमें खोड़ी-खोड़ी करके चास्नी मिलाएंगे और इसे साथ ही ड्राइफूट्स कटे वे हैं वो डाल देंगे इसको अच्छे से मिक्स करना है जब तक कि अच्छे से मिक्स नहीं हो मेठा ज्यादा चाहिए तो आप चीनी भी डाल सकते हो ज्यादा नहीं डाल देंगे रियान दखेंगे आप अब इसको अब तरह मिक्स कर ले मिक्स हो गया है इसको हल्का ठंडा होने के लिए देंगे हम कि अच्छे हमारा रेवी है कि अच्छे में अच्छे में अच्छे लगाएंगे कि अच्छे मारा ठंडा हो रहा है दीरे दीरे आप डेशन के भी मोदग बना सकते हो मिल पाउडर डाल गे वह भी बहुत टेस्टी और अच्छे बनते हैं अच्छे से प्रैस करके इसको अच्छे से दबागे अच्छे से दबागे अच्छे गूड के और आटे के मोदग हो गए अच्छे को गूर बहुत पसित है कि अच्छे का बनाया है जब गरम गरम होता है तभी इसका सेप बैठता है थंडा होने के बाद में इसका सेप नहीं बैठेगो तो थोड़े गुंबुने में ही आप फटा फट इसको मोदग के रूप में तयार करें अच्छे को अच्छे को अच्छे करने आसानी से मार्केट में मिल जाता है इस प्लास्टिक का एल्मूनियम का अच्छे सकते हो थाने में भी बहुत टेस्टी होते हैं जैसे दीखने में लग रहे हैं वैसे ही खाने में लगेंगे अब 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 दनके तयार हो गय हैं आप इसको लड़ू जैसे भी बना सकते हो अब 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 अब